ये कल्यूग है इस कल्यूग में जो दिखाते हैं वो होता नहीं और जो होता है वो दिखाते नहीं जो सच बोलता है वो जूट लगता और जो जूट बोलता है वो सच लगता है जो चीजे अच्छी होती है वो गंदी लगती है और जो गंदी होती है वो अच्छी लगती है औ बात करेंगे इस डॉक्यमेंटर के बारे में जिसका नाम है टिंडर स्विंडर अब यह डॉक्यमेंटर सिर्फ जो टिंडर आप इस्तमाल करते हैं उन लोग के लिए ही नहीं है अगर नहीं पता तो गूगल करके देखें यह कोई जरुवत नहीं है अच्छा ही यह आप लोग को पता नहीं क्योंकि कोई काम की चीज नहीं और अगर पता भी चल जाये न तो इस्तमाल करना नहीं और अगर करने की चुल भी चड़ जाये न तो उसके पहले ऐसे डॉक्यमेंटर्स देख लो आपको काम भी आएगा और काफी सेफ भी होगा तो ज 1990 में पैदा होने वाला एक लड़का शिमोन यहूदा हयूद 2011 से यानि के जब से उसे पैसे से कैसा खेला जा सकता है इसकी समझ आ गए तब से वो ऐसा काम करने लग गया कि वो रातो रात अमिर बन गया और इतना अमिर बना कि इसरेल की सबसे बड़े LLD डाइमेंड्स के मा वाइजर होती हैं उन्हें इतना तक समझ नहीं आता कि इतने बड़े घर के लोग टिंडर पर आकर अपने माबाप या अपने परिवार का नाम खरब क्यों करेंगे अपने शेर होल्डर की गांड की उमारे को अपने कंपनी को क्यो डुबाएंगे लेकिन चलो मान भी लिया और फिर उनकी जिंदगी और पैसे के साथ क्या क्या करता है कैसे करता है और कितना करता है ये 사ब आपको चोंटियों की कहानी देखनी के लिए मिलेग जांड कुछ लोग नहीं उनको बता जिंदे की चितना इजी नहीं है तो अगर वो लड़कियों को येडा बना कर उनसे पैसे एट राता तो येड जवन उसे डेट करने से पहले उसका सारा हेस्ट्री ढोंड के निकालादा तब ही देखा नहीं था वो किसका संतान है तो जब उसके उपर आपती आई है तो उसके माबब पर भी तो आई होगी ना लेकिन नहीं पैसे की सामने सबंदे हो गए थे और ये लड़कियां जो पहले से ही मतलब दुनिया वालों के हिसाब से अपना मुह काला करके बैठी थी तो कौन से मुह से अपना मुह दिखाएंगी इसे कहता है पड़े ल सास्टों पर मत भागिए वरना क्या हाल होगा यह आपको पता चलने से पहले इसे नहीं है तो आप सोचो अपके लिए तो पहले से कबर खुद करके हुए बहुद आईसा नहीं है कि मेरे जिंदगी में मेरी कभी कटी नहीं आते मेरे कभी लगी नहीं और ऐसा अगर आपको कोई बोलता है तो आपको चूटिया बना रहे सबका कटता है सबका लगता है बस कट ने के बार चू पर रहता है मूह नहीं खोलता लेकिन लड़किवें का कट रहा था उस में जिर्फ और सिर्फ मुझे इन लड़कियों की ही गलती लगती है क्योंकि कभी भी तुमने उसके माबाप से कॉण्टक करने की कोशिश नहीं की या फिर उनके भाई-भेनवा से संपतक करने कोशिश नहीं की बस इतना ब्लाइंड ट्रस्ट अब ऐसे कौन से घ्रह से आयो बे एक क्लिक के ओपर आजकल सारा इंफोर्मेशन मिल जाता है लेकिन वह सब करने में बहुत मेहनत लगता है इतना मेहनत किसी को नहीं करना अगर इतना मेहनत करना ही होता तो अपने जिंदगी में कुछ करके आगे नहीं बढ़ जाते ऐसे टिंडर पर आकर अमिर लोगों को थुली ना फसाते या फिर खुद उनके चंगुल में फस जाते चलो बहुत हो गई ताना बानी एक नेट्लिक्स का प्रड़क्शन और रेट कहें टीवी एम ए यानि के आरी समझ लो तो बच्चे अकले से तो इस विल्कुल ना देखे लेकिन बड़ों के साथ कंफोरी परिवार भी आराम सा बैट के देख सक कि कौन घर पर ऐसे बोलके रखेगा कि भाई में टिंडर पर लेकिन बोलने वाले बोलते भी हैं और जो नहीं बोलते हैं उनकी ऐसे लगती तो यह फिम इंग्लिश के अलवा और कौन से कौन से लेंगर इसमें अवेलेबल है या आपको एक रियल लाइफ कौन की डॉक्में उसी के साथ सिनमेटेग्राफिय और डिरेक्शन बहुत ही बढ़िया है और आपको बहुत ही लाइंड रखती है कि तीन अलग-अलग लोगों की कहानी बहुत ही अलग-अलग जगों पर अलग-अलग टाइमीन पर हो रही है तो इसे एक साथ लाकर लोगों को दिखाना और आपको अंतक इस कहानी के साथ जुड़े रखती है और खास करके इन लड़कियों के साथ कि आगे इन लड़कियों के साथ क्या होगा इसका excitement भी बना रहता है तो भाई मेरा तो टॉंड मरके हो गए मरफ अपन्डा यही है कि ऐसा कुछ किस्सा मेरे साथ नहीं हुआ ले यह भी नहीं पता होता कि उनके जैसे और भी कोई है जो यह सारी चीजा जहेल रहा है तो टॉंड मारने का भी एक टाइमिंग और एक लाइसेंस है मतलब जब तक आपने ओपर कोई चीज नहीं बीतरी तब तक हम दुसरों को ताने मार सकता है लेकिन जैसे अपना कटता है वैसे वा लाइसे एक्सपार हो जाता है तो इतने ही कहोंगा दिमाग लगाओ प्यार में इतने वी अंदे मत हो जाओ बाकी तो यह बंदा कैसे लड़कियों का अपने भूले सूरच से प्यार में थसाता है और अलग-अलग तरीके से ठकता है यह सब तो आप लोगों को दे भेर सारे पाईसे देखा लालची मत बनो पैसे कमाने के लिए घसना पड़ता है बबा बिना घसे किसी को पाईसा नहीं मिलता है और असल कड़वी जिंदगी को जादा समझ देगी कोशिश करो और अगर ठगी ही करना है तो जरत देखो यह ओनलें क्लासेस भी देता और इत तो बस आज के लिए इस व्लॉग में इतना इच अगर आपको मेरा चाहिए व्लॉग कंटेंट परसंद आता है तो उसे लिक्स आ रहे हैं आप पर जाकर देख सकते हो तो आपसे फिर को लागत होगी मेरे दूसे ब्लॉग पर टिल दर टेंच लेने कानी मालोग को परिशान करने कानी बाज वले को बेलेड़ छेने करने इन सस्क्राइब किये विना जाने कानी क्या हो वाए